पिछले कुछ समय से सुनील शेट्टी की बेटी Athiya Shetty और क्रिकेटर kl Rahul की शादी की खबरें काफी चर्चा में रह रही है। खबर है कि Athiya Shetty और kl Rahul की शादी इस महीने के अंत में हो सकती है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक दोनों 21 से 23 जनवरी के बीच शादी के बंधन में बंधने को तैयार हैं। अब जो रिपोर्ट्स आई है उसमें कहा जा रहा है कि Athiya Shetty और क्रिकेटर कहां शादी करने जा रहे हैं, इस बात की भी खुलासा है। kl Rahul और Athiya Shetty शादी के बाद जिस घर में रहेंगे वो रणबीर कपूर और आलिया भट्ट के घर से 2 बिल्डिंग की दूरी पर ही हैं। दोनों की शादी सुनील शेट्टी के खंडाला वाले आलीशान घर पर होगी। सुनील शेट्टी के इस गॉर्जियस बंगले की बात करें तो पहाड़ों के बीच बना यह बंगला किसी 5 स्टार रिजॉर्ट से कम नहीं दिखता। सुनील शेट्टी के इस घर की खूबसूरती ही है ऐसी कि आंखें फटी की फटी रह जाए। इस घर की बालकनी को कुछ इस तरह से डिजाइन किया गया है कि इसके छत पर सन रूफ लगा हुआ है, जिसे जरूरत है वो हटा भी सकता है इसे और लगा भी सकता है। सुनील शेट्टी के इस घर के अंदर के हर कोने की झलकियां YouTube पर मौजूद है, जिसमें तमाम अनोखे डेकोरेटिव आइटम्स के अलावा खूबसूरत प्लांट्स और यूनिक फर्नीचर आपकी नजरें चुरा लेने के लिए काफी हैं। इस घर के living room, dining area, swimming pool, बगीचा, बालकनी एरिया सब कुछ इतना अधिक खूबसूरत है कि देखने वाला बस देखते ही रह जाए। इतना ही नहीं, इस घर में उन्होंने एक कोना अपने फिल्मी करियर के नाम भी रख दिया है। यानी यहाँ एक मिनी थिएटर भी है जहाँ ढेर सारे रिक्लाइनर्स रखे हुए हैं। यहाँ चारों ओर दीवारों पर सुनील शेट्टी की फिल्मों की तस्वीरें भी लगी है। इस घर का नाम उन्होंने जहान रखा है। खबर है कि आथिया और राहुल की शादी धूमधाम से होगी, लेकिन इसमें क्लोज फैमिली और फ्रेंड्स ही मौजूद होंगे। इनके अलावा बिजनेस इंडस्ट्री से जुड़े कुछ लोगों की आने की भी आशंका जताई जा रही है। कहा जा रहा है कि शादी के बाद सुनील शेट्टी और kl Rahul की फैमिली रिसेप्शन की प्लानिंग कर रही है, जिसमें एंटरटेनमेंट, स्पोर्ट्स, बिजनेस और पॉलिटिकल फील्ड के लोगों के लिए अप्रैल में यह पार्टी रखी जाएगी।